हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुस्खे में हम उप्चार नुस्खे चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उपचार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें 23 मार्च 2020 दर्ष अमावस्या सफलता के लिए करें एक छोटा सा काम शासरो के अनुसार दर्ष अमावस्या के दिन चंद्रमा पूरी तरह गायब रहता है कहते हैं कि दर्समावश्या का दिन सुख सम्रदी और परिवार के सुखत भविश्य के कामना के लिए बहुत ही शुब होता है ऐसी मानिता है कि जो लोग इस दिन सच्चे मन से प्रातना करते हैं तो चंदरदेव उनकी प्रातना जरूर सुनते हैं वहीं यहां अमावश्या फित्रों को प्रसंद करने के लिए भी बेहत खास होती है आज हम आपको साल 2020 मार्श माह में आने वाली दर्स अमावश्या की शुपति थी पुजा का शुब मुहरत पुजा विधी और सुख सम्रिधी के लिए इस दिन किये जाने वाले एक आसान उपाय के बारे में बताएंगे सबसे पहले बात करते हैं दर्स अमावश्या शुब मुहरत 2020 साल 2020 में दर्स अमावश्या 23 मार्च सोंबार के दिन है अमावश्या तिथी प्रारंब होगी 23 मार्च सोंबार 12 बचकर 30 मिनट पर वहीं अमावश्या तिथी समाप्त होगी 24 मार्च मंगलवार सायंकाल 2 बचकर 57 दर्समावस्या पूजाविधी दर्समावस्या के दिन पित्रों का तरपन करना सबसे ज्यादा उत्तम माना जाता है क्योंकि इससे पित्रों को मुक्ति मिलती है इस दिन प्रादकाल किसी पवित्र नदी या सरोवर में स्नान कर पित्रों के नाम से तिल नदी में अरपन करने चाहिए और इसके बाद सूरीदेव को अर्ग दे कर पित्रों का तरपन करें। जो लोग दर्समावस्या के दिन श्रद्धा के साथ पूजा करते हैं, उन्हें अपने पूरवजों के आशिरवात से जीवन में समृध्धी की प्राप्ती होती है, और साथ ही इस दिन भगवान चंद्रदेव की पूजा करने से जीवन के प्रतेक कारियों में सफलता का बर्दान मिलता है। पित्रों की पूजा के लिए खास कहा जाता है कि दर्समावस्या के दिन पूजा और उपवास करने से व्यक्ति को चंद्रमा की विशेश कृप्रा मिलती है और मांसिक रूप से शांती प्राप्त होती है ऐसा कहा जाता है कि इस्तिती के दिन पूरवज धर्ती पर आकर अपने परिवार के लोगों को आशिरवात देते हैं इसलिए आज के दिन पूरवजों के लिए विशेश रूप से प्रार्थना कर उन्हें प्रसन किया जाता है इस अमावस्या को श्र दर्स अमावस्या का इतना अधिक महत्व बताया गया है कि यदि जिन लोगों के जीवन में बहुत अधिक संखाश होता है उन्हें भी भगवान चंद्रदेव आसान बना देते हैं दर्स अमावस्या उपाय जोतिस की दृष्टी से यूँ तो प्रतेक अमावस्या बहत खास होती है लेकिन दर्स अमावस्या तिथी को और भी अधिक लापकारी माना गया है इसलिए यदि इस दिन को चुपाय किये जाएं तो व्यक्ति को इसके प्रभाव से जीवन में सुक्सम्रती, सफलता और आरोग्य की प्राप्ती होती है तो आईए जानते हैं इस दिन किये जाने वाले उपाय क्या है दर्समावस्या के दिन हन्मान जी की पूजा का विशिश महतो होता है यदि जिन्द श्री हन्मान बाहुक का पाट किया जाए तो व्यक्ति को रोगों से छुटकारा मिलता है इसके साथ ही किसी भी तरह की संकट का निवारन करने के लिए आज के दिन 108 बार शी हन्मान चालिसा का पाट बेहद ही लाब देने वाला होता है आम आवस्या के दिन घर के इशान कोण में गी का दीपक जलाने से मातालक्षमी प्रसन होती है और व्यक्ति को सुख सम्रति का वर्दान देती है दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हो तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूले